श्री लिंग महापुराण में छियानवें अध्याय में भगवान महेश्वर द्वारा वीरभद्र का आवाहन और नरसिंह के तेज को शमन करने के लिए भेजना, वीरभद्र तथा नरसिंह का संवाद, भगवान शिव का शरभ अवतार धारण करके नरसिंह तेज को शांत करना एवं नरसिंह द्वारा शिव स्तुति। ऋषिगण बोले, हे सूत जी, विश्व का संहार करने वाले भगवान महादेव ने अत्यंत भयंकर तथा विकृत शरभ नामक रूप कैसे धारण किया और उन्हें कौन सा महत्वपूर्ण कृत्य किया, ये सब पूर्ण रूप से बताइए। तो सूत जी बोले, इस प्रकार देवताओं के प्रार्थना करने पर कृपा निधान शिव ने नरसिंह संज्ञक तेज को नष्ट करने का निश्चय किया और इसके लिए रुद्र ने महाप्रलय करने वाले अपने भैरव रूप महाबली वीरभद्र का स्मरण किया। तब वीरभद्र गणों के आगे होकर हंसते हुए शीघ्र ही वहां आए। वे करोड़ों श्रेष्ठ गणों से घिरे हुए थे जो अट्टहास कर रहे थे, इधर उधर उछल रहे थे, नरसिंह के रूप वाले थे तथा अत्यंत उग्र थे। वे नृत्य करते हुए तथा महाधीर ब्रह्मा आदि के साथ गेंद की भांति खेलते हुए प्रसन्न वीरों से घिरे हुए थे। वे वीर वंद्य वीरभद्र कभी न देखे गए, अन्य वीरों से भी आवृत थे। वे वीरभद्र प्रलय अग्नि की ज्वाला के समान थे। वे तीन नेत्रों से विभूषित थे। वे शस्त्र धारण किए हुए थे। उनके जटाजुट में ददीप्यमान बाल चंद्रमा शोभा दे रहा था। वे बाल चंद्रमा के समान आकार वाले अति शुभ्र तथा तीक्ष्ण दो दांतों से शोभित थे। वे इंद्रधनुष के समान बाहों से युक्त थे। वे अपने महाप्रचंड हुंकार से दिशाओं को बाधित कर बना रहे थे। वे नील मेघ तथा अंजन के समान आकार वाले भयंकर दाढ़ी से युक्त थे। वे अद्भुत रूप वाले थे और अपनी अपराजित भुजाओं से विवाद का शमन करने वाले त्रिशूल को बार बार घुमा रहे थे। इस प्रकार की वीरता की शक्ति से परिपूर्ण भगवान वीरभद्र ने स्वयं निवेदन किया, हे जगत स्वामीन, यहाँ पर मुझको स्मरण करने का क्या कारण है? आज्ञा प्रदान कीजिए और मुझ पर कृपा कीजिए। तो श्री भगवान जी बोले, हे भैरव, असमय में देवताओं के समक्ष भय उत्पन्न हो गया है। मैं नरसिंह रूपी अग्नि प्रज्वलित हो रही है। इस अति भयंकर अग्नि को शांत करो। उसे सांत्वना देते हुए पहले समझाओ। यदि उससे वह शांत नहीं होती है तब मेरे महाभयंकर भैरव रूप को दिखाओ। हे वीरभद्र, मेरी आज्ञा से सूक्ष्म रूप को सूक्ष्म तेज से तथा स्थूल रूप को स्थूल तेज से विनष्ट करके उसके मुख तथा उसकी त्वचा को मेरे पास ले आओ। इस प्रकार आज्ञा प्राप्त किए हुए गणेश्वर वीरभद्र शांत स्वरूप धारण करके वेग पूर्वक वहां पहुंच गए जहां नरसिंह विराजमान थे। तदनंतर भगवान वीरभद्र ने नरसिंह रूप धारी उन विष्णु को समझाया और जैसे पिता औरस पुत्र से कहता है उसी प्रकार ईशान वीरभद्र उनसे ये वचन कहने लगे।
श्री वीरभद्र बोले, हे भगवान, हे माधव, आप तो जगत के सुख के लिए अवतीर्ण हुए हैं। श्रेष्ठ ब्रह्मा ने संसार की स्थिति के कार्य में आपको लगाया है। पूर्व काल में अपनी पूछ में नाव को बांधकर विशाल सागर में भ्रमण करते हुए मत्स्य रूपधारी आप भगवान विष्णु ने जीव समुदाय की रक्षा की थी। आप कूर्म के रूप से जगत को धारण करते हैं और वरा रूप के द्वारा आपने पृथ्वी का उद्धार किया है। आपने इस सिंह रूप से हिरण्यकश्यप का वध किया है। आपने वामन रूप धारण करके तीन पगों द्वारा त्रिलोकी को मापकर बलि को बाँध लिया था। आप इस सभी प्राणियों को उत्पन्न करने वाले सबके स्वामी और अविनाशी हैं। जब जब संसार पर कोई विपत्ति पड़ी है, तब तब आपने अवतार लेकर उसे दुख रहित किया है। हे हरे, हे शिव परायण, आपसे बढ़कर अन्य कोई भी नहीं है। आपने समस्त धर्मों तथा वेदों को उत्तम मार्ग पर प्रतिष्ठित किया है। हे केशव, जिसके लिए आपने ये अवतार लिया है, वह हिरण्यकश्यप भी आपके द्वारा मारा जा चुका है। अतः हे भगवान, हे विश्वात्मन, हे नरसिंह, आप मेरी उपस्थिति में अपने इस अत्यंत भयानक रूप को समेट लीजिए। तो सो जी बोले, वीरभद्र के द्वारा शांत वाणी में इस प्रकार कहे जाने पर नरसिंह रूपधारी विष्णु ने पहले से भी अधिक और महाभयानक कोप को प्रज्वलित किया। श्री नरसिंह बोले, हे वीरभद्र, तुम जहाँ से आए हो वहाँ चले जाओ, हित की बात मत बोलो। मैं इस समय इस चराचर जगत का संहार कर डालूँगा। संहारकर्ता का संहार अपने से अथवा दूसरे से भी नहीं हो सकता है। सभी जगह मेरा ही शासन है, अन्य कोई भी शासन करने वाला नहीं है। मेरी कृपा से संपूर्ण जगत मर्यादा युक्त होकर क्रियाशील है। मैं ही सभी शक्तियों का प्रवर्तक और निर्वर्तक हूँ। हे गण अध्यक्ष, जो जो विभूति संपन्न सत्य में श्री युक्त तथा ऊर्जा से परिपूर्ण है, उसे मेरे ही तेज से परिवर्तित जानो। देवताओं के परम अर्थ को जानने वाले मेरे महान सामर्थ्य को जानते हैं। शक्ति संपन्न ब्रह्मा, इंद्र आदि देवता मेरे ही अंश हैं। पूर्व काल में चतुर्मुख ब्रह्मा मेरे नाभि कमल से उत्पन्न हुए थे और उनके ललाट से भगवान वृषभ ध्वज शिव उत्पन्न हुए थे। ब्रह्मा रजोगुण से अधिष्ठित हैं, रुद्र तमोगुण से युक्त कहे जाते हैं। मैं सबका नियंता हूँ, मुझसे श्रेष्ठ कोई देवता नहीं है। मैं सबसे बढ़कर हूँ, स्वतंत्र हूँ, सबका श्रेष्ठा हूँ, संहार करने वाला हूँ तथा सबका स्वामी हूँ। मेरे इस नरसिंह नामक परम तेज के विषय में कौन सुनना चाहता है? अतः मेरी शरण प्राप्त करके तुम संताप रहित होकर यहाँ से जाओ। भूतों के महेश्वर, तुम मेरे इस परम भाव को समझो। मैं काल हूँ, मैं काल के भी विनाश का कारण हूँ, मैं लोगों का संहार करने में प्रवृत्त हूँ। हे वीरभद्र, तुम मुझको मृत्यु की भी मृत्यु जानो। ये देवता भी मेरी कृपा से ही जी रहे हैं। तो सो जी बोले, विष्णु का ये अहंकार पूर्ण वचन सुनकर असीम पराक्रम वाले वीरभद्र स्फुरित होठों वाले होकर तिरस्कार पूर्ण भाव से हंसकर नरसिंह से कहने लगे। श्री वीरभद्र बोले, क्या आप संहारकर्ता पिनाकधारी विश्वेश्वर शिव को नहीं जानते हैं? मिथ्यावाद विवाद आपके लिए केवल विनाश स्वरूप ही है। जिस किसी प्रकार से आपके द्वारा किए लिए गए विभिन्न अवतारों में कौन शेष रह गए हैं, अब तो केवल आप ही बचे हुए हैं। आप इस दोष को देखिए जो आप इस दशा को प्राप्त हुए हैं। संहार में दक्ष उन शिव के द्वारा आप क्षण भर में विनाश को प्राप्त हो जाएँगे। आप प्रकृति हैं, रुद्र पुरुष हैं, आप में संपूर्ण तेज समाहित है। पाँच मुख वाले पिता में ब्रह्मा आपके नाभि कमल से प्रादुर्भूत हुए हैं। घोर तपस्या में लीन उन्होंने पूर्व काल में जगत की सृष्टि के लिए अपने ललाट में नील लोहित शंकर का चिंतन किया। तब सृष्टि के लिए उनके ललाट से शंभु आविर्भूत हुए। अतः ये शिव का दूषण नहीं है। महाभैरव रूप देव देव रुद्र का अंश स्वरूप मैं विनय तथा बल से आपके संहार के लिए नियुक्त किया गया हूँ। इस प्रकार शक्ति की कला से युक्त आप इस राक्षस को विदीर्ण करके अहंकार के वशीभूत होकर निरालस्य होकर गर्जन कर रहे हैं। दुष्टों के लिए किया गया उपकार केवल अपकार के लिए ही होता है। हे सिंह, यदि आप महेश्वर को अपने से बाद में उत्पन्न समझते हैं तो ये आपका भ्रम है। आप ना तो सृष्टि करता हैं, ना संहार करता हैं और ना तो किसी प्रकार स्वतंत्र ही हैं। आप कुमार के चक्र की भांति शिव के द्वारा प्रेरित हैं। कूर्म रूपधारी आपका कपाल आज भी शिव के गले के हार के मध्य स्थित है। हे मुग्ध, इसे आप क्यों नहीं याद कर रहे हैं? उनके अंश से उत्पन्न तारकासुर शत्रु स्कंद के द्वारा आक्रोशपूर्वक आपके वरा विग्रह से दांत उखाड़ लिए जाने से आपको बहुत कष्ट हुआ था। क्या इसे भी आप भूल गए हैं? विश्वक्सेन रूप से आप उन रुद्र के त्रिशूल के अग्रभाग से छल पूर्वक जला दिए गए थे। मैंने दक्ष के यज्ञ में यज्ञ रूपधारी आपके सिर को काट दिया था। आपके पुत्र ब्रह्मा का तमो में कटा हुआ उनका अंशभूत पांचवा सिर आज भी विद्यमान है। क्या आप उन रुद्र के उस बल को नहीं जानते हैं? ऋषि दधीच ने सिर खुजलाते हुए आपको मरुदगणों सहित संग्राम में पराजित कर दिया था। इसे आप कैसे भूल गए? हे चक्रपाणी, आपका प्रिय चक्र उन्हीं के पराक्रम के कारण है। आपने उसे कहाँ से प्राप्त किया?
उसे किसने बनाया? ये सब भी आप भूल गए। मैंने आपके सभी लोगों को छीन लिया था और उस समय आप निद्रा के वशीभूत होकर क्षीर सागर में शयन करते रहे। आप सात्विक पालक मूर्ति कैसे हो सकते हैं? आप विष्णु से लेकर तृण पर्यंत सब कुछ रुद्र शक्ति से समन्वित है। मोह को प्राप्त आप तथा अग्नि दोनों ही रुद्र की शक्ति से सामर्थ्य युक्त हैं। उनके तेज के प्रभाव को देखने में आप दोनों विष्णु अग्नि समर्थ नहीं हैं। जो स्थूल दृष्टि वाले हैं, वे ही विष्णु के परम पद को देखते हैं। स्वर्ग पृथ्वी के वामन रूप से, इंद्र के जयंत रूप से, अग्नि के कार्तिक रूप से, धर्मराज के नारायण रूप से, वरुण के भृगु रूप से और चंद्रमा के कलंकित उदर से बुद्ध रूप से उत्पन्न होकर आप परमेश्वर के रूप में प्रतिष्ठित हैं। आप काल, महाकाल एवं काल के भी काल महेश्वर हैं। अतः आप शिव के अंश से काल के भी काल होंगे। वे स्थिर धनुष वाले शिव अनश्वर, सबसे अधिक पराक्रमी, वीर, सर्वश्रेष्ठ तथा सबके स्वामी हैं। वे रोग को नष्ट करने वाले, भयानक तथा स्वर में मृगाकार पक्षी शरभ रूप हैं। संपूर्ण जगत के शासक न तो आप हैं और न चतुर्मुख ब्रह्मा। इस प्रकार सब कुछ सोचकर अपने रूप को पूर्ण रूप से समेट लीजिए। अन्यथा महाभैरव रूपी रुद्र के क्रोध का शरभ रूपी वज्र आपकी मृत्यु बनकर उसी तरह गिरेगा जैसे पर्वत पर वज्र गिरता है। सूत जी बोले, वीरभद्र के इस प्रकार कहने पर नरसिंह क्रोध से व्याकुल होकर गरजने लगे और तीव्र वेग से उसे पकड़ने का प्रयास करने लगे। इसी बीच विपक्ष में भय उत्पन्न करने वाला महाभयंकर गगनव्यापी तथा दुर्धर्ष शिव तेज उत्पन्न हुआ। उस क्षण वीरभद्र का जो रूप दिखाई पड़ा, वह न तो स्वर्ण में था, न चंद्रमा से उत्पन्न था, न सूर्य से उत्पन्न था, न अग्नि से उत्पन्न था, न विद्युत के समान था और न चंद्र के तुल्य था। वह शिव से संबंधित अनुपम रूप था। उस समय सभी तेज उस शिव रूप में विलीन हो गए। इससे वह महातेज अव्यक्त रूप में स्थित हो गया और शरभ नरसिंह ये दो व्यक्त रूप प्रकट हुए। उसमें भयंकर आकृति वाला तथा रुद्र के विशिष्ट चिन्हों से युक्त रूप प्रकट हुआ। तंत्र वे परमेश्वर महाप्रलय कालिक रूप से व्यक्त प्रकट हो गए। हे दिजो, सभी देवताओं के देखते देखते जय शब्द आदि मंगलों से युक्त होकर वे शिव हज़ार भुजाओं वाले जटाधारी, सिर पर अर्धचंद्र धारण किए हुए, पशु के आधा भाग शरीर से, दो पंखों से और चोंच से युक्त हो गए। उनके दांत विशाल तथा अति तीक्ष्ण थे। वे वज्र तुल्य नख रूपी अस से शोभित हो रहे थे। उनका कंठ कृष्ण वर्ण का था। वे चार भुजाओं वाले तथा चार पैरों वाले और अग्नि से उत्पन्न प्रतीत हो रहे थे। वे युग के अंत में उत्पन्न मेघ के समान भयंकर तथा गंभीर ध्वनि कर रहे थे। उनके तीनों नेत्र क्रोध से फैले हुए थे।
विशाल आग के गोले हो गए थे। उनके दांत अधर तथा होश स्पष्ट दिखाई पड़ रहे थे। वे हर हंकार से युक्त थे। उन्हें देखते ही विष्णु का बल तथा प्रक्रम नष्ट हो गया। वे सूर्य के सम्मुख खद्योत जुगनू के समान प्रकाश धारण कर किए हुए प्रतीत होने लगे। इसके बाद हर रूप शरभ ने अपने पंखों से उन्हें जकड़ कर नाभि तथा पैर को विदीर्ण करते हुए अपनी पूंछ से पैरों को बांधकर भुजाओं से उनकी भुजाओं को कसकर उनके वक्ष पर प्रहार करते हुए उन हरि को अपनी भुजाओं में जकड़ लिया। नंतर वे भगवान शरभ जैसे गरुड़ सर पर आक्रमण करता है, वैसे ही उड़ उड़कर उन्हें ऊपर की ओर उछाल कर बार बार उन्हें गिराकर पंखों के आघात से मूर्छित तथा डरे हुए विष्णु को लेकर देवताओं तथा महर्षियों के साथ आकाश मंडल में चले गए। सभी देवता विष्णु तथा उन श्रेष्ठ शरभ रूप विश्वेश ईश्वर के पीछे पीछे चलने लगे और नमा वाक्य से उनकी स्तुति करने लगे। परवश होकर ले जाए जाते हुए विष्णु दीन मुख होकर हाथ जोड़कर ललित अक्षरों द्वारा उन परमेश्वर की स्तुति करने लगे। श्री नरसिंह बोले, शर्व महाग्रास विष्णु एवं रुद्र को नमस्कार है, उग्र तथा भीम को नमस्कार है, क्रोध तथा मन्यु को नमस्कार है, आप भव, शर्व, शंकर तथा शिव को नमस्कार है। काल के भी काल काल रूप, महाकाल, मृत्यु रूप, वीर, वीरभद्र, पाप के विनाशक, शूलधारी, महादेव, महान तथा पशुपति को नमस्कार है। एक नीलकंठ, श्रीकंठ, पिनाकी तथा अंत अनंत को नमस्कार है। आप सूक्ष्म को नमस्कार है। आप मृत्यु, मन्यु, पर, परमेश तथा प्रात्पर को नमस्कार है। आप प्रात्पर, विश्व तथा विश्व मूर्ति को नमस्कार है। विष्णु कलत्र, विष्णु क्षेत्र तथा भानु को नमस्कार है। के वर्त, किरात, महाव्याध, शाश्वत, भैरव, शरण्य तथा माँ भैरव रूप को नमस्कार है। नरसिंह संहर्ता, काम काल पुरारी के शत्रु महापाशोद संहर्ता, विष्णु मायांतकारी, त्र्यंबक तीन नेत्रों वाले, त्र्यक्षर भूत भविष्य वर्तमान में नाश रहित, शिपिविष्ट, मृद्युष, मृत्युंजय, शर्व, सर्वज्ञ, मखारी, मखेश, वरेण्य, अग्निरूप, महाघ्राण, महानास्का वाले, जिह बड़ी जिहा वाले तथा प्राण अपानवर्ती, प्राण अपान वायु को गति देने वाले को नमस्कार है। त्रिगुण, त्रिशूल, गुणातीत, योगी, संसार, प्रवाह, महायंत्रवर्ती को नमस्कार है। चंद्र, अग्नि, सूर्य, मुक्ति, विचित्र हेतु, वरद, अवतार, अभिमानियों का पतन करने वाले, सर्व कारण हेतु, कपाली, कराल, पति, पुण्य कीर्ति, अमोघ, अग्निनेत्र, लकुलिश, शंभु, कल्याण करने वाले, विष्तम, मुंड, दंडी, योग रूपी, मेघवा, देव तथा पारदीपति को नमस्कार है। अव्यक्त, विशोक, स्थिर स्थिर धन्वी, स्थानु, कृतिवास तथा पंचार्थ हेतु को नमस्कार है। वर तथा एक पाद एकमात्र ज्ञानियों के द्वारा प्राप्य को नमस्कार है। चंद्र अर्धमौली को नमस्कार है। अर्धवर राज तथा वह सांपति शरभ रूप को नमस्कार है। आप योगीश्वर, नित्य, सत्य, परमेष्टि तथा सर्वात्मा को नमस्कार है। आप सर्वेश्वर को नमस्कार है। आपको एक, दो, तीन, चार, पाँच बार नमस्कार है। आपको दस बार तथा हज़ार बार नमस्कार है। आपको अपरिमित बार, अनंत बार नमस्कार है। आपको बार बार नमस्कार है, पुनः बार बार नमस्कार है। सूत जी बोले, हे ऋषियों, इस प्रकार नरसिंह विष्णु ने 108 अमृत में नामों से शरभ रूप ईश्वर शिव की स्तुति करके पुनः उनसे प्रार्थना की, हे परमेश्वर, जब जब अति अहंकार से दूषित ज्ञान मुझमें उत्पन्न हो, तब तब आप उसे दूर करें। इस प्रकार शंकर से प्रार्थना करते हुए वे नरसिंह प्रसन्न हो गए। तब वीरभद्र ने कहा, हे विष्णु, आप वास्तव में अशक्त हैं और जीवन के अंत में पराजित हुए हैं। इसके बाद वीरभद्र ने क्षण भर में ही नरसिंह रूपधारी विष्णु के विग्रह को बचे हुए मुख वाला करके शेष विग्रह से त्वचा खींचकर उसे मात्र हड्डियों से युक्त कर दिया और इस प्रकार वह विग्रह अति श्वेत वर्ण वाला हो गया। देवता बोले, हे वीरभद्र, ब्रह्मा आदि हम सभी देवता आपकी दृष्टि से उसी प्रकार जीवित हैं जैसे वृक्ष मेघ से जीवन प्राप्त करते हैं, जिनके भय से अग्नि जलती है, साक्षात सूर्य उगता है, वायु बहती है और पांचवी मृत्यु दौड़ती है, वे आप ही हैं। हे भगवान, ब्रह्मवादी लोग आपको अनिर्वाच्य, चिदाकाश, कलातीत, सदाशिव तथा भव कहते हैं। आप जगत आधार के विषय में जानने में हम असमर्थ हैं। आप हमारे परमेश्वर हैं। आपके रूप लावण्य वर्णन का अंत नहीं है, ऐसा जाने। हे गणधीप, सभी विपत्तियों में हम लोगों की रक्षा कीजिए। हे एकादश रुद्र रूप, आप भगवान हर विशिष्ट विग्रह वाले हैं। हे शिव, आपके इस प्रकार के अनेक अवतारों को देखकर हमारा अज्ञान हम में कदापि संदेह नहीं उत्पन्न करे तथा आपका ध्यान नष्ट ना हो। जैसे गुंजा के महान पर्वत के प्रांत भाग से गुंजाओं को अमित संख्या होती है, वैसे ही आपके अनंत रूप हैं, जिन्हें आप चारों ओर से उपसंहरित कर लीजिए। ये संसार आपके प्रवेश योग्य हो, इसका संहार मत कीजिए। वेद वेता ब्राह्मण कहते हैं कि आप रुद्र के पर अपर दो शरीर हैं।
एक घोर तथा दूसरा शिव शांत, उनमें प्रत्येक के अनेक प्रकार हैं। हे भगवान, कभी भी हत न होने वाले महान बल से युक्त आप यहाँ पर हम लोगों की रक्षा कीजिए। आपने अपने ही तेज से संपूर्ण जगत को व्याप्त कर रखा है। हे महेश्वर, ब्रह्मा, विष्णु, इंद्र, रुद्र आदि हम प्रमुख देवतागण तथा अन्य देवता और असुर सभी लोग आपसे उत्पन्न हुए हैं। ब्रह्मा, इंद्र, विष्णु, यम आदि देवता, असुर तथा भ्रांत अंतःकरण वाले नरसिंह हरि का निग्रह करके अपने शरीर को आठ प्रकार से सूर्य आदि रूप में विभाजित करके आप सभी का धारण पोषण करते हैं। अतः हे भगवान, अभीष्ट दानों के द्वारा हम देवताओं की रक्षा कीजिए। तत्पश्चात देव वीरभद्र ने उन देवताओं तथा प्राचीन ऋषियों से कहा, जैसे जल में जल, दूध में दूध, घृत में घृत डाले जाने पर एक हो जाता है, वैसे ही विष्णु शिव में लीन है, इसमें संदेह नहीं है। ये गर्वयुक्त तथा महाबली नरसिंह जगत का संहार करने वाले रूप से प्रकट हुए हैं। मेरी भक्ति की सिद्धि की इच्छा रखने वाले को नरसिंह की पूजा करनी चाहिए। उन नरसिंह रूपधारी विष्णु को नमस्कार है। इतना कहकर महाबली भगवान वीरभद्र सभी देवताओं के देखते देखते वहीं पर अंतर ध्यान हो गए। उसी समय से शंकर जी नरसिंह के चरम को वस्त्र के रूप में धारण करने लगे और नरसिंह का मुंड उनकी मुंडमाला में मणि के रूप में शोभा पाने लगा। तंतर विस्मय से प्रसन्न नेत्र वाले सभी देवतागण भय रहित होकर इस कथा को कहते हुए जैसे आए थे, वैसे ही वापस चलेगी। जो मनुष्य इस पुण्यप्रद तथा वेद में श्रेष्ठ आख्यान को पढ़ता अथवा सुनता है, उसके सभी दुखों का नाश हो जाता है। वे आख्यान धन्य बनाने वाला, यश देने वाला, आयु प्रदान करने वाला, रोग रहित करने वाला, पुष्टि की वृद्धि करने वाला, सभी विघ्नों को शांत करने वाला, सभी व्याधियों को नष्ट करने वाला, अकाल मृत्यु का शमन करने वाला, परम शांति प्रदान करने वाला, मंगल कारक, शत्रु समूह का दमन करने वाला, सभी मानसिक रोगों का विनाश करने वाला, बुरे सपनों का निवारण करने वाला, सभी भूत प्रेत को दूर करने वाला, दुष्ट ग्रहों का क्षय करने वाला, पुत्र पौत्र की वृद्धि करने वाला, योग सिद्धि प्रदान करने वाला, भली भांति शिव ज्ञान को प्रकाशित करने वाला, शेष लोक का सोपान स्वरूप वांछित फलों की सिद्धि करने वाला, विष्णु माया को दूर करने वाला, देवताओं के परमार्थ को देने वाला, वांछा की सिद्धि प्रदान करने वाला और रिद्धि प्रज्ञा आदि देने वाला है।
पिनाकधारी शिव के इस शरभ की आकृति वाले श्रेष्ठ रूप को स्थिर प्रज्ञा वाले उत्सुक भक्तों में प्रकाशित करना चाहिए और उन्हीं शिव समर्पित मन वाले भक्तों के द्वारा शिव के सभी उत्सवों में और अष्टमी तथा चतुर्दशी के दिन इसका पाठ तथा श्रवण किया जाना चाहिए। शिव प्रतिष्ठा के अवसर पर शिव की सन्निधि प्राप्त करने वाले इस स्तोत्र को पढ़ना चाहिए। अतः चोर, बाघ, सर्प, सिंह आदि से भय होने पर, राजा से भय उत्पन्न होने पर, इस लोक में अन्य उत्पात, भूकंप, दावाग्नि, धूल वृष्टि, आंधी होने पर, उल्कापात होने पर, तेज हवा चलने पर, अनावृष्टि और अतिवृष्टि होने पर दृढ़ व्रत वाले विद्वान शिव भक्त को इस शरभ चरित्र को पढ़ना चाहिए। जो इस सर्वोत्तम स्तोत्र को पढ़ता अथवा सुनता है, वह रुद्रत्व प्राप्त करके रुद्र का अंचर हो जाता है। श्री लिंग महापुराण के सत्तानवे अध्याय में जलंधर वध की कथा। ऋषिगण बोले, हे रोमहर्षण, हे सुव्रत, सिर पर जटा धारण करने वाले तथा भग के नेत्रों का हरण करने वाले भगवान शिव ने इंद्र के समान पराक्रमी जलंधर का वध कैसे किया? हम लोगों को यह बताने की कृपा कीजिए। तो सूत जी बोले, हे ऋषियों, जल मंडल से उत्पन्न जलंधर नाम से प्रसिद्ध यमराज तुल्य एक असुर था। वे अपनी तपस्या से बड़ा पराक्रमी हो गया था। उसने युद्ध में गंधर्व, यक्ष, उरग तथा राक्षसों सहित सभी देवताओं को और अजन्मा भगवान ब्रह्मा को भी जीत लिया था। देव समुदाय तथा ब्रह्मा को जीत करके वह जलंधर विश्व विनाशक देव देवेश्वर गुरु विष्णु के यहाँ पहुँचा। उन दोनों में दिन रात निरंतर युद्ध होता रहा और उसने मधुसूदन विष्णु को भी पराजित कर दिया। उन देव देव जनार्दन को भी जीतकर न्याय बुद्धि वाले जलंधर ने ईश्वर शिव को जीतने के लिए दिति के पुत्रों से कहा, मैंने युद्ध में सबको जीत लिया है, केवल शंकर ही अजित रह गए हैं। हे श्रेष्ठ दानवों, गणेश्वरों तथा नंदी सहित उन सर्व ईशान को क्षण भर में जीतकर मैं तुम लोगों को शिव, ब्रह्मा, विष्णु तथा इंद्र का पद प्रदान कर दूँगा। तब जलंधर का वचन सुनकर वे सभी अधम, पापी तथा मृत्यु के दर्शन में तत्पर दानव उच्च स्वर में गरजने लगे। इसके बाद वह बलशाली जलंधर रथ, हाथी तथा घोड़ों पर सवार शस्त्रयुक्त इन दैत्यों तथा अन्य सैनिकों के साथ सावधान होकर शिव जी की ओर चल पड़ा। तब मेरु के शिखर के समान स्थित उस दैत्यराज को देखकर तथा उसके अवदस्त को दूसरों से सुनकर भाग के नेत्र का हरण करने वाले तथा लोकों की रक्षा करने वाले प्रभु शिव ने जो पार्वती, नंदी तथा गणों सहित वहाँ थे, ब्रह्मा के वचन की रक्षा करते हुए हँसते हुए उस दैत्य से कहा, हे असुरेश्वर, अब इस युद्ध से कौन सा कार्य सिद्ध होगा? मेरे बाणों के द्वारा छिन्न भिन्न अंगों वाला होकर प्रसन्नता पूर्वक मरने के लिए तैयार हो जाओ। कानों को विदीर्ण करने वाले उस वचन को सुनकर असुर सेना के स्वामी जलंधर ने भी सुरेश्वर शिव से ये वचन कहा, हे महाबाहो, हे देवदेव, हे वृषभ ध्वज ऐसी बात मत बोलिए। हे हर, मैं चंद्र किरणों के समान चमकते हुए शस्त्रों से युक्त करने के लिए यहाँ आया हूँ। उनके वचन को सुनकर शिवजी ने शीघ्र ही लीला पूर्वक अपने पैर के अंगूठे से महासागर में भयानक चक्र रूपी आयुध निर्मित कर दिया। तब समुद्र जल में इस शुभ्र चक्र को स्थित करके और ये सोचकर कि इसके द्वारा तीनों लोक तथा देवतागण मार दिए जाएँगे, दक्ष, अंधक, अंतक और त्रिपुर के यज्ञ को नष्ट करने वाले तथा तीनों लोकों का संहार करने वाले भगवान शिव हँसते हुए कहने लगे, हे दैत्य, हे जलंधर, महासागर में मेरे पाद अंगुष्ठ से निर्मित किए गए अस्त्र को उठाने में यदि तुम समर्थ हो जाओ, तब तो युद्ध करने के लिए ठहरो, अन्यथा नहीं। इसके, उनके इस वचन को सुनकर क्रोध से प्रदीप्त नेत्रों वाला वह जलंधर तीनों लोगों को अपने नेत्रों से धक सा करता हुआ शिव जी की ओर देख कर कहने लगा। जलंधर बोला, हे शंकर, जिस प्रकार गरुड़ विषहीन डुडुब सर्पों को मार डालता है, वैसे ही अपनी गदा उठाकर नंदी को तथा तुमको मारकर पुनः देवताओं सहित सभी लोगों का संहार करके मैं इंद्र सहित संपूर्ण चराचर जगत का संहार करने में समर्थ हूँ। हे महेश्वर, तीनों लोकों में ऐसा कौन है जो मेरे बाणों द्वारा छेदन के योग्य ना हो? मेरे बचपन में तपस्या से भगवान विष्णु को जीत लिया था और युवावस्था में बलशाली ब्रह्मा को तथा बड़े बड़े देवताओं सहित मुनियों को जीत लिया था। मैंने चराचर सहित त्रिलोकी को क्षण भर में धक्त कर दिया था। हे रुद्र, क्या तुमने तपस्या से भगवान विष्णु को पराजित किया है? जैसे सर्व गरुड़ की गंध को सहन नहीं कर सकते, उसी प्रकार इंद्र, अग्नि, यम, कुबेर, वायु, वरुण आदि भी मेरी गंध को सहन नहीं कर सकते। हे शंकर, स्वर्ग में तथा पृथ्वी पर अपना प्रतिबंधी ना पाकर सभी परतों पर जाकर मैंने अपनी भुजाओं को घर्षित किया। हे गणेश्वर, खुजलाहट मिटाने के लिए मैंने अपने बाहुदंड से गिरिराज मंदिर, श्री संपन्न नील पर्वत और अति सुंदर मेरु पर्वत को घर्षित किया था और वे गिर पड़े थे। हिमालय पर्वत पर लीलावश मेरी भुजाओं के द्वारा गंगा रोक ली गई थी और मेरी स्त्रियों के सेवकों द्वारा देवताओं का वज्र बाँध लिया गया था। मैंने हाथ से पकड़कर वडवाग्नि के मुख को भंग कर दिया था। उसी क्षण ये सब एकार्णव हो गया था। एन मैंने ऐरावत आदि हाथियों को समुद्र जल के ऊपर फेंक दिया था और भगवान इंद्र को रथ सहित सौ योजन दूर फेंक दिया था। मैंने विष्णु सहित गरुड़ को भी नागपास से बाँध लिया था। मैंने उर्वशी आदि नारियों को कारागृह के अंदर डाल दिया था और इंद्र ने मुझको प्रणाम करके किसी प्रकार केवल शची को वापस प्राप्त किया था। हे उमापति, क्या आप मुझ दैत्यराज जलंधर को नहीं जानते हैं? सूत जी बोले, हे ऋषियों, तब उनके इस प्रकार कहने पर महादेव ने अपने नेत्र की अग्नि के एक भाग की कला के आधे के भी आधे भाग से उसके समूचे रथ को जला दिया। त्रिपुर शत्रु शिव के देखने मात्र से दैत्यों की विशाल सेनाओं, घोड़ों तथा हाथियों के साथ सभी दैत्येंद्र दग्ध हो गए। गजों में चारों ओर से गिरा हुआ वह अल्पबुद्धि जलंधर हाथी से उतरकर विनाश के लिए उद्यत देवेश शिव से बोला, मुझे युद्ध करने से क्या प्रयोजन? क्योंकि मैं दैत्य देव दैत्य सहित इस समस्त जगत को क्षण भर में नष्ट करने में समर्थ हूँ। अतः हे ईश, मुझे कोई भय नहीं है, किंतु आपको युद्ध करने की मेरी तीव्र इच्छा है, इसमें संदेह नहीं है। अतः हे मदनारी, हे दक्ष शत्रु, हे यज्ञ शत्रु, हे त्रिपुर शत्रु, यदि भूतगणों नंदी देव समुदाय सहित मेरे वीरों के साथ युद्ध करने का तुम्हारा समर्थ है तो यहाँ ठहरो। महादेव से ऐसा कहकर महादेव के शत्रु को आनंदित करने वाला वह जलंधर ना तो हिला डुला और ना तो उसने युद्ध में मारे गए बांधवों का स्मरण किया। अभिमान के कारण और दंड स्वभाव वाला जलंधर भुजाओं से शब्द करके शिव को मारने के लिए उद्यत हुआ और उसने रुद्र निर्मित जो सुदर्शन नामक चक्र था उसे अपने भुजा बल से बड़े प्रयास के द्वारा अपने कंधे पर रखा। हे श्रेष्ठ ब्राह्मणों, उसी समय उस दुर्धर भयानक चक्र से उस जलंधर के दो टुकड़े उसी प्रकार हो गए जैसे वज्र के द्वारा काटा गया कोई महापर्वत दो भागों में हो जाता है। हे द्विजो, वह बलवान दैत्य दूसरे अंजन पर्वत की भांति गिर पड़ा। उसके भयानक रक्त से उसी क्षण में स्थान भर गया। आहो, रुद्र की आज्ञा से उसका सारा रक्त तथा मांस महारौरव नरक में पहुंचकर रक्त कुंड बन गया। उस समय जलंधर को मरा हुआ देखकर देवता गंधर्व तथा पार्षद महान सिंहनाद करके, हे देव, बहुत अच्छा हुआ, ऐसा कहने लगे। जो व्यक्ति जलंधर वध की इस कथा को विधि पूर्वक पढ़ता और सुनता है अथवा सुनाता है, वह गणपति पद प्राप्त करता है। श्री लिंग महापुराण अट्ठानवा अध्याय। भगवान विष्णु द्वारा एक सहस्त्र नामों से भगवान शिव की स्तुति करना तथा प्रसन्न होकर महेश्वर द्वारा उन्हें सुदर्शन चक्र प्रदान करना। ऋषिगण बोले, हे सूत जी, भगवान विष्णु ने देव देव महेश्वर से सुदर्शन नामक चक्र कैसे प्राप्त किया, इसे आप बताने की कृपा करें। तो सूत जी बोले, हे ऋषियों, देवताओं तथा महान असुरों के बीच सभी प्राणियों के लिए विनाशकारी, अति भयंकर तथा महान युद्ध हुआ। शक्ति, मूसलों, झुके पर्वों वाले बाणों तथा भालों से प्रहार किए जाने पर वे देवतागण भय से व्याकुल होकर भाग गए।
तदंतर पराजित होकर शोक संतप्त मन वाले देवताओं ने देव देवेश्वर सुरेशान विष्णु के पास जाकर उन्हें प्रणाम किया। प्रणाम करके स्थित हुए उन देवताओं की ओर देखकर देव देवेश्वर भगवान विष्णु ने यह वचन कहा, हे वत्स देवतागण, हे सुव्रतो, अलंकार तथा पराक्रम से विहीन आप लोग दुखी होकर यहाँ पर किस लिए आगे आए हैं? इसे बताइए। उनके उस वचन को सुनकर वैसी दशा को प्राप्त श्रेष्ठ देवतागण प्रणाम करके जैसा घटित हुआ था, वह सब उन देव देव विष्णु से कहने लगे। हे भगवान, हे देवदेवेश, हे विष्णु, हे जिष्णु, हे जनार्दन, दानवों से पीड़ित होकर हम सभी आपकी शरण में आए हैं। हे देव देवेश, हे पुरुषोत्तम, आप ही हम लोगों की गति हैं, आप ही परमात्मा हैं और आप ही सभी लोगों के पिता भी हैं। हे जनार्दन, आप ही भरता भरण करने वाले, हरता संहार करने वाले, भोक्ता तथा दाता हैं। अतः हे दैत्य मर्दन, आप दानों का वध करने की कृपा कीजिए। हे कमल नयन, वे सभी दैत्य वर प्राप्त कर लेने के कारण विष्णु, ब्रह्मा, रुद्र, यम, कुबेर, चंद्र, नैऋति, वरुण, वायु, अग्नि, ईशान, पर्जन्य तथा सूर्य के अत्यंत दृढ़, दारुण, भयानक, कंपा देने वाले तथा शक्ति रहित कर देने वाले अस्त्रों से भी अवध्य हो गए हैं। हे जगत गुरु च्यवन पुत्र दधीच ने सूर्य मंडल से उत्पन्न आपके उठे हुए चक्र को कुंठित कर दिया था। आपकी कृपा से दैत्यों ने आपके दंड, धनुष तथा अस्त्र को प्राप्त कर लिया है। पूर्व काल में त्रिपुर शत्रु शिव के द्वारा जलंधर का संहार करने के लिए एक भयानक तथा तेज धार वाले चक्र का निर्माण किया गया था। उसी से आप उन दानवों का वध कर सकते हैं। उसी अस्त्र से ये दानव मारे जा सकते हैं, अन्य सैकड़ों अस्त्रों से नहीं। तदंतर उनका वचन सुनकर कमल के समान नेत्र वाले चक्रधारी वे विष्णु वाचस्पति आदि प्रधान देवताओं से स्वयं कहने लगे। श्री विष्णु बोले, हे देवताओं, मैं इस समय सभी सनातन देवताओं के साथ महादेव के पास पहुंचकर आप देवताओं का संपूर्ण कार्य करूँगा। हे देवताओं, जलंधर का वध करने के लिए शिवजी के द्वारा बनाए गए चक्र को प्राप्त करके उसी के द्वारा सभी महान असुरों, धुंधु आदि दैत्यों तथा अड़सठ सौ अन्य असुरों को बांधों सहित क्षण भर में मारकर मैं आप देवताओं का उद्धार करूँगा।
सोजी बोले, हे ऋषियों, श्रेष्ठ देवताओं से ये कहकर देवताओं में श्रेष्ठ विष्णु ने सुर श्रेष्ठ शिव का स्मरण करते हुए उन श्रेष्ठ शंकर की पूजा की। विश्वकर्मा द्वारा निर्मित मेरु पर्वत सदृश लिंग को हिमवान के उत्तर शिखर पर विधि पूर्वक स्थापित करके त्वरित रुद्र और रुद्र सूक्त के द्वारा अभिषेक करके गंध आदि के द्वारा पूजा करके जनार्दन ने ज्योति रूप नरोम शिव की स्तुति की। पुनः अग्नि में देव रुद्र की पूजा करके और उन्हें प्रणाम करके आदि में भव नाम वाले शस्त्र नाम के द्वारा क्रम से आदि में प्रणव तथा अंत में नमा लगाकर शिव की पूजा की। प्रारंभ में भव नाम वाले शस्त्र नाम के द्वारा प्रत्येक नाम का उच्चारण करते हुए उन्होंने कमल पुष्प से महेश्वर भगवान शंकर की पूजा की। तदनंतर उन्होंने अंत में स्वाहा वाले भव आदि नामों से समिधा आदि के द्वारा विधि पूर्वक अग्नि में प्रत्येक नाम की दस हज़ार आहुति देकर पुनः भव आदि नामों से उन प्रभु भव ईश्वर शंभु की इस प्रकार स्तुति की। श्री विष्णु बोले, भव, शिव, हर, रुद्र, पुरुष, पद्मलोचन, अर्थितव्य, सदाचार, सरशंभु महेश्वर, ईश्वर, स्थानु, ईशान, सहस्त्राक्ष, सहस्त्रपात, वरियान, वरदवंद्य, शंकर, परमेश्वर, गंगाधर, शूलधर, प्रार्थक प्रयोजन, सर्वज्ञ, सर्वदेग दिघिर धन्वा, जटाधर, चंद्रापीड़, चंद्रमौली, विद्वान, विश्वाम्रेश्वर, वेदांत सार संदो, कपाली नीलोहित, ध्यानाधार, अपरिच्छेद्य, गौरीभर्ता, गणेश्वर, अष्टमूर्ति, विश्वमूर्ति, त्रिवर्ग, स्वर्ग साधन, ज्ञानगम्य, दृढ़ प्रज्ञ, देवदेव, त्रिलोचन, वामदेव, महादेव, पांडु, परिदृढ़, अदृढ़, विश्वरूप, विरूपाक्ष, वागीश, शुचि, अंतर, सर्वप्रणय संवादी, वृषांक, वृषवाहन, ईश पिनाकी, खडवांगी, चित्रवेश, चिरंतन, तमोहर, महायोगी, गोप्ता, ब्रह्मा, गह जिटिरी, काल काल, कृतिवासा, सुभग, प्रणवात्मक, उन्मत्वेश, चक्षुष्य, दुर्वासा, समरशासन, दृढ़ युद्ध, स्कंद गुरु, परमेष्टि प्रायण, अनादि मध्य निधन, गिरीश गिरि बांधव, कुबेर बंधु, श्रीकंठ, लोकवरन उत्तमम, सामान्य देव, कोदंडी, नीलकंठ, परश्वधि विशालाक्ष मृगव्याध सुरेश सूर्यतापन। धर्म कर्माशम क्षेत्र भगवान भागनेत्र भिद उग्र पशुपति ताक्षर प्रिय भक्त प्रियवंत। दांतोदयाकर दक्ष कपर्दी कामशासन शमशान निलय सूक्ष्म शमशानस्थ महेश्वर। लोककर्ता भूतपति महाकर्ता महाउष्ति उत्तर गोपति गोप्ता ज्ञानगम्य पुरातन। नीति सुनीति शुद्धात्मा सोम सोमरत सुखी सोमप अमृतप सोम महानीति महामति। अजातशत्रु आलोक संभाव्य हव्यवाहन लोककार वेदकार सूत्रकार सनातन। महर्षि कपिल आचार्य विश्वदीप त्रिलोचन पिनाकपाणि भूदेव स्वस्ति तद सदा स्वस्तिकृत त्रिधामा सौभाग्य शर्व सर्वज्ञ सर्वगोचर। ब्रह्म धृगी वश्य श्रिक स्वर्ग कर्णिकार प्रिय कवि शाख विशाख गोशाख शिव नेक क्रतु सम गंगा पल्वोदक भाव सकल स्थपति स्थिर। विजितात्मा विद्यात्मा भूतवाहन सारथी सगन घनकार्य सुकीर्ति छिन्न संशय कामदेव कामपाल बसम उद्देलित विग्रह बसम प्रिय भशम साई कामीकांत कृतागम। समयुक्त निवृत्तात्मा धर्मयुक्त सदाशिव चतुर्मुख चतुर्बाहु दुर्वावास दुरासत। दुर्गम दुर्लभ दुर्ग सर्व युद्ध विशारद अध्यात्म योग निलय सुतंतु तंतुवर्धन। शुभांग लोक सारंग जगदीश अमृताशन भस्म शुद्धिकर मेरु ओजस्वी शुद्ध विग्रह। हिरण्यरिता तरनी मरीचि महिमाल्य महाहरत महागर्भ सिद्ध वृंदारवंदित व्याघ्र चरमधर व्याली महाभूत महानिधि अमृतांग अमृतवपु पंचयज्ञ परभंजन। पंचविशतितत्वज्ञ पारिजात पार प्रावर सुलभ सुरतशूर वांगमय एक निधि निधि वरन आश्रम गुरु वर्णी शत्रुजित त्रुतापन आश्रम शपन श्याम ज्ञानवान अचलाचल प्रमाणभूत दुर्जय सुपर्ण वायुवाहन धनुर्धर वे धनुर्वेद गुण राशि गुणाकार अनंत दृष्टि आनंद दंड दमयिता दम अभिवाद्य महाआचार्य विश्वकर्मा विशारद वीतराग विनीतात्मा तपस्वी भूत भावन उन्मत्त वेश प्रच्छन्न जित काम अजित प्रिय कल्याण प्रकृति कल्प सर्वलोक प्रजापति तपस्वी तारक धीमान प्रधान प्रभु अव्यय लोकपाल अंतर्हितात्मा कल्पादि कमलेक्षण वेदशास्त्र तत्वज्ञ नियम नियमाश्रय चंद्र सूर्य शनि केतु विराम विद्रुम छवि भक्तिगम्य परम ब्रह्म मृग बार अर्पण अनघ अद्रिराजाल्य कांत परमात्मा जगतगुरु सर्वकर्माचल त्वष्टा मंगल्य मंगलावृत महातपा धीरतपा स्थविष्ट स्थविर ध्रुव अह संवत्सर व्याप्ति प्रमाण परम तप संवत्सर कर मंत्र प्रत्यय सर्वदर्शन आज सर्वेश्वर स्निग्ध महारिता महाबल योगी योग्य महारिता सिद्ध सर्वादि अग्नित वसु वसुमना सत्य सर्व पाप हर हर अमृत शाश्वत शांत मानहस्त प्रतापवान कमंडलुधर धन्वी वेदांग वेदविद मुनि भ्राजिष्णु भोजन भोक्ता लोकनीता दुराधर अतीन्द्रिय महामाय सर्वावास चतुष्पथ कार्ययोगी महानाद महोत्सा महाबल महाबुद्धि महावीर भूतचारी पुरंदर निशाचर प्रेतचारी महाशक्ति महाद्युति हृदय वपु श्रीमान सर्वहार्यमित गति बहुश्रुत बहु में नियतात्मा भवोद्भव ओज तेजोद्युतिकर नर्तक सर्वकामक नृत्य प्रिय नित्य नृत्य प्रकाशात्मा प्रतापन बुद्ध स्पष्ट अक्षर मंत्र सम्मान सार संप्लव युग आदि कुद्योग आवर्त गंभीर वृषवाहन इष्ट विशिष्ट शिष्टेष्ट सरब शरभधनु अपानिधि अधिष्ठान विजय जयकालवित प्रतिष्ठित परमानज्ञ हिरण्यकवच हरि विरोचन सुरगन विद्येश्वी बुद्धाश्रय बालरूप बलोन्माथी विवर्त गहन गुरु करण कारण कर्ता सर्वबंध विमोचन विद्वत तम वीत भय विश्वभर्ता निशाकर। व्यवसाय व्यवस्थान स्थानद जगत अधिच दुंदुभ ललित विश्व भव आत्मा आत्मनिसंस्थित। वीरेश्वर वीरभद्र वीरहा वीरभद्र विराट वीर चूड़ामणि वेता तीव्रनाद नंदीधर। आज्ञाधार त्रिशूली शिबिविष्ट शिवालय बालखिल्य महाचाप तिग्मांशु निधि अव्यय। अभिराम सुशरण सुब्रह्मण्य सुधापति मध्वान कौशिक गोमान विश्राम सर्वशासन। ललटाक्ष विश्वदे सार संसार चक्रभृत अमोघदंडी मध्यस्थ हिरण्य ब्रह्मवर्चसी परमार्थ परमे शंबर व्याघ्रक अनल रुचि वररुचि वंद्य वाचस्पति अहरपति रवि विरोचन स्कंद शास्ता वैवस्वत अजन युक्ति उन्नत कीर्ति शांतराग प्राजे। कलाशपति कामरी सविता रविलोचन विद्वतम वीतभय विश्वहर्ता निवारित नित्य नियत कल्याण पुण्य श्रवण कीर्तन दूर श्रवा विश्व से ध्येय दुस्वप्न नाशन। उतारक दुष्कृतिहा दुर्धर्ष दुस्सह अभय अनादि भू भूलक्ष्मी किरीटी त्रिदश अधिप। विश्वगोप्ता विश्वभर्ता सुधीर रुचिरांगद जनन जन जन्मादि प्रीतिमान नीतिमान ने। विशिष्ट काश्यप भानु भीम भीम पराक्रम प्रणव सप्तधाचार। महाकाय महाधनु जन अधिप महादेव सकल आगम पारक। तत्व अतत्व विवेकात्मा विभीषणु भूतिभूषण। ऋषि ब्राह्मण विजिष्णु। जन्म मृत्यु जरातिक। यज्ञ यज्ञपति यज्वा यज्ञांत अमोघ विक्रम महेंद्र दुर्भर सैनी यज्ञांगे यज्ञवाहन। पंच ब्रह्म समुत्पत्ति विश्वेश विमलोदे आत्मयोनि अनाद्यंत षड विंश सप्तलोकध्रिक गायत्री वल्लभ प्रांशु विश्वावास प्रभाकर शिशु गिरिरथ सम्राट सुषेन सुरशत्रुहा अमोघ अरिष्टमथन, मुकुंद, विगत ज्वर, स्वयं ज्योति, अनुज्योति, आत्मज्योति, अचंचल, पिंगल, कपिल श्मश्रु, शास्त्र नेत्र, त्रयीतनु, ज्ञान स्कंद, महाज्ञानी, निरुत्पत्ति, उपल्लव, भाग, विवस्वान, आदित्य, योगाचार्य, बृहस्पति, उदारकीर्ति, उद्योगी, सदोगी, सत्सन्मे, नक्षत्र माली राकेश, साधिष्ठान, षडाश्रय, पितृपाणी, पापारी, मणिपुर, मनोगति, हतपुंडरी कमासीन, शुक्ल, शांत वृषाकपि, विष्णु, गृहपति, कृष्ण, समर्थ, अनर्थनाशन, अधर्म शत्रु, अक्षय, पुरोहुत, पुरुषटुत, ब्रह्मगर्भ, बृहदगर्भ, धर्मधेनु, धनागम, जगदीतेशी सुगत, कुमार, कुशलांगम, हिरण्यवर्ण, ज्योतिष्मान, नानाभूतधर, ध्वनि, अरोग, नियमध्यक्ष, विश्वामित्र द्विजोत्तम, बृहज्योति, सुधामा, महाज्योति, अनुत्तम, माता में मातृश्वा, नभस्वान, नागहार्ध्रिक, पुलस, पुलय, अगस्त, जातुकर्ण्य, प्राशर, निरावरण, धर्मज्ञ, विरंच, विष्टश्रवा, आत्मभू, निरुद्ध, अत्रिज्ञानमूर्ति, महायशा, लोकचूड़ामणि, वीर, चंड सत्य प्राकर्ण, व्यालकल्प, महाकल्प, महावृक्ष, कलाधर, अलंकृष्णु, अचल, रोचिष्णु, विक्रोमोत्तम, आशु शब्दपति, वेगी, प्लवन, शिखिसारथी, अंशस्पृष्ट, अतिथि, शक्र परमार्थी, पापनाशन, वसुश्रवा, कव्यवा, प्रतप्त, विश्वभोजन, जर्य, जराधिशमन, लोहित, तनुनपात, पृष्ठस्व, नभ, योनि, सुप्रतीक, तमिस्त्रहा, निधाग तपन, मेघपक्ष, पर प्रंजे, मुखानिल, सुनिष्पन, सुरभि, शिशिरात्मक, वसंत माधव, ग्रीष्म, नभस्य, बीजवाहन, अंगरा, मुनि आत्रेय, विमल, विश्ववाहन, पावन, पुरुजित, शक्र, त्रिविद्य, नरवाहन, मनोबुद्धि, अहंकार, क्षेत्रज्ञ, क्षेत्रपालक, तेजोनिधि, ज्ञाननिधि, विपाक, विघ्नकारक, अधर, अनुतर, ज्ञे, ज्येष्ठ, निश्चय साले, शैल, नग, तनु, दो, दानवीर, अरिंदम, चारुधिजर्नक, चारुविशल्य लोकशल्यकृत चतुर्वेद चतुर्भाव चतुर्चतुर्प्रिय आमनाय समानाय तीर्थ देवी शिव, शिवालय बहुरूप महारूप सर्वरूप चराचर। न्याय निर्वाहक न्याय न्यायगम्य निरंजन सहस्त्रमूर्धा देवेंद्र सर्वशस्त्र प्रभंजन। मुंड विरूप विकृत दंडी दांत गुणोत्तम पिंगलाक्ष हर्यश नीलग्रीव निरामय। शस्त्र बाहु सर्वेश शरण्य सर्वलोकभृत पद्मासन परम ज्योति परावर परम फल पदमगर्भ महागर्भ विश्वगर्भ विचक्षण परावर्ग्य विजेश सुमुख सुम सवन। देव असुर गुरुदेव देव असुर नमस्कृत देव असुर महापात मात्र देव असुर महाश्री देवादिदेव देव ऋषि देव सुर वर प्रद देव सुरेश्वर दिव्य देवासुर महेश्वर सरदेव में अचिंत्य देवात्मा आत्म संभव ईड्य अनीश सुरव्याघ्र देवसिंह दिवाकर। विभूधाग्र वर श्रेष्ठ सर्वदेवोत्तमोत्तम शिवज्ञान रथ श्रीमान शिखी श्री पर्वत प्रिय जयस्तंभ विशिष्टंभ नरसिंह निपातन ब्रह्मचारी लोकचारी धर्मचारी धनदीप। नंदी नंदीश्वर नगन नगन वृद्धार शुचि लिंग अध्यक्ष सुरध्यक्ष युगध्यक्ष युगावय। सवश सवश स्वर्ग स्वर स्वर में स्वन बीज अध्यक्ष बीजकर्ता धन कृद्धम मर्धवन वर्धन दंभ अधम्ब महादम्भ सर्वभूत महेश्वर शमशान निलय तिष्य सेतु अप्रतिम आकृति। लोक उत्तर स्फुट आलोक त्र्यंबक नागभूषण अंधकरी मखद्वेषी विष्णु कंधरपातन वीदोष अक्षयगुण दक्षारी पूषतंत हरित धूर्जटी खंड परसु सकल निष्कल अनघ आगधार सकलाधार पांडुराभ मृड नट पूर्ण पूरित्या पुण्य सुकुमार सुलोचन। सागमे प्रियकर पुण्यकीर्ति अनामे मनोजव तीर्थकर जटिल जीवितेश्वर। जीवितांतकर नित्य वसुरीता वसुप्रिय सदगति सदकृति सख्त। कालकंठ कलाधर मानी मान्य महाकाल संभूति सत्यप्रायण सत्य संजीवन। शास्ता लोक गुण अमर अधिप लोकबंधु लोकनाथ कृतज्ञ कृतिभूषण।
अनपायशर कांत सरशास्त्र भृतांवर तेजो में द्युतिधर लोकमय अग्रणी अनु सुचिस्मित प्रसन्नात्मा दुर्जय दुर्तिक्रम ज्योतिर्मय निराकार जगन्नाथ जलेश्वर तुम्बविनी महाकाय विशोक शोकनाशन। त्रिलोकात्मा त्रिलोकेश शुद्ध शुद्धि रथ अक्षज अव्यक्त लक्षण अव्यक्त व्यक्त अव्यक्त विषामपति वर्षील वर्तुल मान मान धन में ब्रह्मा विष्णु प्रजापाल हंस हंसगति यम। वेधा धाता विधाता अताहर्ता चतुर्मुख कैलाश शिखरवासी सर्ववासी संतागति। हिरण्यगर्भ हरिण पुरुष पूर्जपिता भूताल्य भूतपति भूतिद भुवनेश्वर संयोगी योग विद्वाह ब्रह्मण्य ब्राह्मण प्रिय देवप्रिय देवनाथ दिव्यज्ञ देवचिंतक विषमाक्ष कलाध्यक्ष वृषांक वृषवर्धन निर्मद निरहंकार निर्मोह निरुपद्रव दर्पहा दर्पित दृप्त सर्व ऋतु परिवर्तक सप्त जिह सहस्त्र अर्ची स्निग्ध प्रकृति दक्षिण भूत भव्य भवननाथ प्रभव भ्रांतिनाशन अर्थ अनर्थ महाकोश परकार्यक पंडित निष्कंटक कृतानंद निर्व्याज व्याजमर्दन सत्यवान सात्विक सत्यकीर्ति स्तंभ कृतागम अकंपित गुणग्राही नेकात्मा नेकर्मकृत सुप्रीति सुमुख सूक्ष्म सुकर दक्षिण अनल स्कंद स्कंदधर धौर्य प्रगट प्रीतिवर्धन अपराजित सर्वसय विदग्ध सर्वाहन अधृत स्वधृत साध्य पूर्तमूर्ति यशोधर वरांगृष धृक वायु बलवान एक नायक श्रुति प्रकाश श्रुतिमान एक बंधु अनेक धृक श्री वल्लभ शिव आरंभ शांतभद्र समंजे भूषे भूति कृद्भूति भूषण भूतवाहन अकाय भक्त कायस्थ कालज्ञानी कालवपु सत्यव्रत महात्यागी निष्ठा शांति प्रायण प्रार्थवृत्ति वरद विविक्त श्रुति सागरक अनिर्विष्ण गुणग्राही कलंकाक कलंकहा स्वभावरुद्र मध्यस्थ शत्रुघ्न मध्यनाशक शिखंडी कवची शूली चंडी मुंडी कुंडली मेखली कवची खड्गी माई संसार सारथी, अमृत्यु संवर्धिक सिंह तेजोराशि महामणि, असंख्य अप्रमेय आत्मा वीरवान, कार्य कोविद, वेद्य वेदार्थ विदगोप्ता, सर्वाचार मुनीश्वर अनंतम दुरदर्श, मधुर प्रियदर्शन सुरेश शरण सर्व शब्द ब्रह्म संतागति, कालभक्ष कलंकारी कंकणी कृतवासकी महेशवास महिभर्ता निष्कलंक विश्रंखल ध्युमणि तरनी धन्य सिद्धिद सिद्धि साधन निवृत्त संवृत्त शिल्प व्योढोरस्क महाभुज एक ज्योति निरांतक नर नारायण प्रिय निर्लेप निष्प्रपंचात्मा निव्यग्र व्यग्रनाशन स्तव्य प्रिय स्तोताव्यास मूर्ति अनाकुल। निर्वद्य पदोपाय विद्याराशि अविक्रम प्रशांत बुद्धि अशुद्ध शुद्रहा नित्य सुंदर धैर्य अग्रधूर्य धात्रीश शाकल्य शर्वरीपति परमारथ गुरु दृष्टि गुरु आश्रित वत्सल रस रसज्ञ सर्वज्ञ सर्वसत्व अलंबन। सूत जी बोले, हे ऋषियों, इस प्रकार विष्णु ने एक हज़ार नामों से वृषध्वज की स्तुति की, पुनः उन्हें स्नान कराया और कमलों से उनका पूजन किया। उस समय विष्णु की परीक्षा लेने के लिए जगत के स्वामी महेश्वर ने पूजा के कमलों में से एक कमल को छिपा लिया। तब हत पुष्प वाले विष्णु ने ये किया, ऐसा सोचते हुए बाद में वास्तविकता समझकर अपने नेत्र को निकाल करके सर्वसत्व आलंबन सभी प्राणियों को अवलंब देने वाले जगत गुरु शिव की पूजा प्रेम पूर्वक उस अंतिम सर्वसत्व अवलंबन नाम से की। तत्पश्चात समर्पित नेत्र वाले विष्णु को देखकर भगवान शिव उस लिंग से तथा अग्नि मंडल से शीघ्र उतरे। तब करोड़ों सूर्यों के समान तेज संपन्न जटारूपी मुकुट से मंडित ज्वाला समूह से घिरे हुए दिव्य तीक्ष्ण दांतों वाले भयंकर शूल टंक गदा चक्र भाल पाश धारण किए हुए वर तथा अभय मुद्रा युक्त हाथ वाले भाग के चरम को उत्तरीय के रूप में धारण किए हुए तथा भस्म से विभूषित इस प्रकार के रूप वाले हर भाव को देखकर प्रसन्न हुए जनार्दन ने उन देव देव शिव को शीघ्र प्रणाम किया। इंद्र सहित देवतागण त्रिलोचन की परिक्रमा करके भागने लगे। ब्रह्मलोक हिल उठा और पृथ्वी कांपने लगी। शिव का वह तेज नीचे से तथा ऊपर से सौ योजन स्थान को जलाने लगा। इससे पृथ्वी तल पर हाहाकार मच गया।
तंतर महादेव शंकर ने हाथ जोड़कर सामने खड़े विष्णु की ओर प्रेम पूर्वक देखकर हँसते हुए कहा, हे जनार्दन, अब मैं देवताओं के इस कार्य की को जान गया और आपको सुदर्शन नामक उत्तम चक्र प्रदान करता हूँ। इस व्रत आपने सभी लोगों के लिए भयंकर मेरे जिस रूप को देखा है, वह पूर्ण रूप से आपके हित तथा भक्ति भाव के लिए है। हे विष्णु, युद्ध भूमि में सौम्य रूप धारण करना देवताओं के लिए दुखदायक है। शांत व्यक्ति का अस्त्र यदि शांत हो तो उस शांत अस्त्र से कोई फल नहीं होता है। केवल तपस्वी के प्रति युद्ध में शांत व्यक्ति का अस्त्र शांत होता है। योद्धा की शांति से उसकी बलहीनता शत्रु के बल को बढ़ाने वाली होती है। हे देव शत्रुनाशक, अशांत देवताओं के साथ आप मेरे अव्यय स्वरूप का ध्यान कीजिए। युद्ध करने के लिए अच्छ से क्या प्रयोजन? हे देवारी सूदन, युद्ध में क्षमा नहीं करनी चाहिए। युद्ध के लिए अनुपस्थित शत्रु तथा बलशाली स्वजनों के प्रति और अधर्म अनर्थ की स्थिति में अनुपयुक्त समय में भी क्षमा का आश्रय नहीं लेना चाहिए। ऐसा कहकर लोकनायक प्रभु शिव ने उन्हें दस हज़ार सूर्यों के समान तेजस्वी सुदर्शन चक्र तथा कमल सदृश एक नेत्र भी प्रदान किया। उसी समय से उस सुव्रत विष्णु को कमल नयन कहा जाता है। विष्णु को चक्र तथा नेत्र प्रदान करके नील लोहित शिव ने अपने परम पवित्र हाथों से उनका स्पर्श किया और कहा, हे वर श्रेष्ठ, मैं वरदाता हूँ। आप अभिष्ट वरों को मांगिए। हे पुरुषोत्तम, आपने निश्चित रूप से अपनी भक्ति से मुझे वश में कर लिया है। देवादि देव के इस प्रकार कहने पर विष्णु ने उन देव देवेश्वर को प्रणाम करके कहा, हे महादेव, आप में मेरी पूर्ण भक्ति हो, आप मुझ पर प्रसन्न होइए। हे प्रभु, मैं अन्य उत्तम वर नहीं चाहता, क्योंकि भक्तों की अन्य कामनाएँ नहीं होती हैं। उनका वचन सुनकर परम दयालु शिव ने उनका स्पर्श किया और उन्हें अपनी भक्ति प्रदान की। तत्पश्चात चंद्रमा को भूषण के रूप में धारण करने वाले महादेव ने परमात्मा अच्युत विष्णु से कहा, हे सुरोत्तम, मेरी कृपा से आप मुझमें भक्ति रखने वाले और देवताओं तथा असुरों के वंदनीय तथा पूजनीय होंगे, इसमें संदेह नहीं है। हे विष्णु, हे सुव्रत, जब सुंदर नेत्रों वाली दक्ष पुत्री सती अपनी माता तथा पिता को दक्ष की निंदा करके सुरेश्वरी के रूप में हिमवान की दिव्य कन्या होकर उत्पन्न होगी, उस समय आप ब्रह्मा के आदेश से अपनी भगनी रूपा उन हिमवान की पुत्री कल्याणी साधी देवी उमा को मुझे प्रदान करेंगे।
सब लोगों के बीच मेरे संबंधी के रूप में आप पूज्य होंगे। उस समय से आप दिव्य भाव से तथा प्रसन्न मन से मुझे शंकर को मित्र की भांति देखेंगे, ऐसा कहकर नील लोहित भगवान रुद्र अंतर्ध्यान हो गए। भगवान जनार्दन ने भी देवताओं की उपस्थिति में मुनियों के साथ महान देवता ब्रह्मा से प्रार्थना की, हे पद्म योनि, जो मेरे द्वारा कहे गए दिव्य तथा परम सुंदर स्तव शस्त्र नाम स्तोत्र को पढ़ता है अथवा सुनता है अथवा श्रेष्ठ द्विजों को सुनाता है, वे प्रत्येक नाम के उच्चारण पर स्वर्ण के दान का फल प्राप्त करता है और उसे हज़ार अश्वमेध यज्ञ करने से होने वाला फल मिलता है। जो घृत आदि से परिपूर्ण स्थाली अथवा शुभ कलशों से इस शस्त्र नाम के द्वारा भगवान रुद्र शिव की श्रद्धापूर्वक स्नान कराता है, वह भी हज़ार यज्ञों का फल प्राप्त करके सुरेश्वर के द्वारा पूजित होता है और उसके प्रति रुद्र की प्रीति होती है। तब ब्रह्मा ने विष्णु से कहा, ऐसा ही हो। इसके बाद इन जगत गुरु देव देव शिव को प्रणाम करके वे दोनों ब्रह्मा विष्णु चले गए। अतः हे द्विजो, जो निष्पाप व्यक्ति इस हज़ार नामों से शिव की पूजा करता है और हज़ार नामों का जप करता है, वह परम गति प्राप्त करता है।